नमस्कार मैं हूँ दिबांजिली मुईत्रा यूक्रेन पर हमला बोलने वाले रूस के खिला अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, समेथ तमाम बड़े देश जहां कई तरह के प्रतिबंध लगा रहे तो वहीं यूनाइटेड नेशन में भी रूस को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे कुछी दिनों पहले संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद यानि की UNSC में रूस के खिलाफ अमेरिका प्रस्ताव लेकर आया था आला कि रूस के वीटो की वजह से वो प्रस्ताव गिर गया था और अब उधवार को संयुक्त राष्ट्र महासभा यानि UNGA में निंदा प्रस्ताव लाकर रूस को घेरने की कोशश की जाने लगी लेकिन इन दोनों ही मौके पर भारत ने जबरदस्थ उटनीती का परिचय देते हुए वोटिंग से दूरी बना ली आखर भारत ने ऐसा क्यों किया? देखिए हमारी ये रिपोर यूक्रेन पर हमला बोल रहे रूस के खिलाफ अमेरिका जब UNSC में प्रस्ताव लेकर आया तो भारत ने इसके समर्थन या विरोध में वोटिंग करने से दूरी बना ली और सफाई दी कि सभी सदस्य देशों को मध्भेदों और विवादों को निप्टाने के लिए कूटनीतिक तरीके से प्रयास करना चाहिए विवाद को निप्टाने के लिए सनवाद ही एक मात्र रास्ता है हाला कि इस समय वो कठिन लग सकता है ये खेट की बात है कि कूटनीती का रास्ता छोड़ दिया गया, हमें उस पर लोटना चाहिए कूटनीती का रास्ता अपनानी की सलाह देकर UNSC में रूस के खिलाफ आय प्रस्ताफ से दूरी बनाने वाले भारत ने बुदवार को एक बार फिर बड़ा फैसला लिया और इस बार जब UNGMA रूस के खिलाफ निंदा प्रस्ताफ आया तो भारत एक बार फिर इस प्रस्ताफ के समर्थन या विरोध में बोटिंग करने से पीछे हट गया भारत प्यूं हटा बोटिंग से पीछे? यूक्रेन और रूस के बीच छिड़े युद्ध के पचड़े में पढ़ने से बहतर मोधी सरकार ने युद्ध ग्रस्त यूक्रेन में अपने नागरिकों को बचाने का रास्ता चुना और जबसे युक्रेन में यूद्ध छिडा है, भारत तभी से अपने नागरिकों को बचाने के लिए जीजान से लगा हुआ और इसी बात का जिक्र भारत ने यूएन महसभा में भी किया भारत ने कहा हम अपने छात्रों सहित सभी भारतिय नागरिकों के लिए सुरक्षत और निर्बाद मार्थ की मांग करते हैं जो अभी भी यूक्रेण में फशे हुए हैं खासकर खारकीव और संघर शेत्रों के अन्य शहरों से हैं हमने रूस और यूक्रेण दोनों से इस मांग को दोहराया यह हमारी सबसे बड़ी प्राथ मिक्ता है हमारे नागरिकों की भलाई और सुरक्षा सुनिष्चत करना हर सरकार का मूल करता व्य है इसलिए हमने संघर शेत्रों से भारतियों को वापस लाने के लिए विशेश उड़ाने शुरू की भारत तत्काल युद्ध विराम के अंतराश्ट्र समुदाय के आहवान का समर्थन करता यूक्रेन में फसे भारतिय नागरिकों को वहां से सुरक्षत निकालने को अपनी प्राथ मिक्ता बताते हुए मोदी सरकार ने तत्काल युद्ध विराम का समर्थन तो किया ही साधी यूक्रेन को इस मुश्किल वक्त में राहत सामकरी भेजने की भी बात दोह राए के साथ अपनी चर्चा में सपष्ट रूप से इस बात से सभी को अवगत कराया भारत में मानविय पहुंच और फसे हुए नागरिकों की आवजाही के लिए ततकाल अनिवारिता को रिखांकित किया इसलिए हमें पूरी उम्मीद है कि रूसी संग और यूक्रेन के बीच दूसरे दौर की वारता के सकारात पर परिणाम निकलेंगे यूएन जीय में रूस के खिलाफ आये इस प्रस्ताव में रूस से अंतराश्ट्रिय मानिता प्राप्त सीमाओं के भीतर यूक्रेन के इलाके से अपने सैन्य बलों को पूरी तरह से ततकाल और बिना शर्प हटाये जाने की मांग की गई 141 देशों ने इस प्रस्ताव के पक्ष में मद्दान किया जबकि बेलारूस, उत्तरकोरिया, एरिट्रिया, रूस और सीरिया ने प्रस्ताव के विरोध में मद्दान किया और चीन, भारत, पाकिस्तान, दक्षन, अफ्रिका समेत 35 देशों ने मत्दान में हिस्सान नहीं लिया संयुक्त राष्ट्र महसभा प्रमुक अब्दुल्ला शाहिद ने मत्दान नतीजों के बाद कहा कि ये प्रस्ताव अंतराष्ट्र समुदाई की यूक्रेन में हालात पर गंभीर चिंता दर्शाता है मैं यूएन सदस्य देशों के साथ मिलकर नागरिक प्रतिष्ठानों जैसे की आवासों, स्कूलों, अस्पतालों और महिलाओं, बुजर्गों, विकलांग जन्स, बच्चों समेत, हताहत आम नागरिकों पर हमलों की खबरों पर चिंता व्यक्त करना चाहता हूँ आपको बता दे, रूस के खिलाफ यूएन जीये में आय प्रस्ताफ के समर्थन में वोटिंग करने की वज़ाए भारत ने जिस तरह से वोटिंग से दूरी बनाई है, उसे देखते हुए ये माना जा रहा है कि वो अपने पुराने दोस्त रूस के खिलाफ नहीं जाना चाह और ये बात शायद यूक्रेन के राश्रुपती बोलोदेमिर जलन्सकी भी अच्छी तरह से जानते हैं, इसलिए उन्होंने कुछी दिनों पहले पियमोदी से गुहार लगाते हुए कहा था कि भारत से हमने सुरक्षा परिशद में यूक्रेन को राजनीतिक मदद देने की अपील की, हमें साथ मिलकर इस आकरमन को रोकना होगा, हाला कि यूक्रेन के राश्रुपती जलन्सकी के इस अपील का भारत पर कोई असर नहीं पड़ा, और बुद्वार को भारत ने यूएन जीय में रूस के खिलाफ आप प्रस्ताफ पर हुई वोटिंग से ही खुद को दूर कर लिए, भारत के इस रुख पर आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं, साथी बुद्वार को पीएन मोदी ने एक रैली में यूक्रेव में जारी हमले पर क्या कुछ कहा था, आईए आपको सुनाते हैं बाई यो बेहनों, आज दुनिया में जो अहालाद बने हैं, वो आप देख रहे हैं, ये भारत का बढ़ता सामर्त ही है, कि हम यूक्रेव में फसे, हमारे देश के नागरिकों को, वहां से सुरक्षित निकानने के लिए, इतना बड़ा अभियान चला रहे हैं, आपरेशन गंगा के तहट, कई हजार नागरिकों को, वहां से, देश वापस लाया जा चुका है, इस मिशन को गती देने के लिए, भारत ने, अपने चार मंत्रियों को भी, वहां पर भेज दिया है, संक्ट में फसे, भारतियों को ज्यादा तेजी से निकानने के लिए, हमारी सेना, बायू सेना को भी, लगा दिया गया है, मैं आज, देश के लोगों को भी, ये विश्वात दिलाता हूं, कि भारत सरकार, अपने नागरिकों की, सुरच्चित वापसी के लिए, कोई कोर कसर, बाकी नहीं छोडेगी, बदलते हुए समय में, भारत को और ज़्यादा ताकतवर बनना ही होगा, भारत तभी ताकतवर बनेगा, जब दूसरे देश्वापर, भारत की निर्फ़ता कम से कम होगी, जो लोग, आत्मंदिर पर भारत अभियान का, मजाक उड़ाते हो, जो भारत की, सेनाओं का अफमान करते हो, जो भारत के उद्यमियों की मैनत से, चल रहे, मेक इन अभियान, मेक इन इंडिया, अभियान का, मखोल उड़ाते हो, वो गोर परिवालवादी लोग, भारत को कभी, ताकतवर नहीं बना सकते, ये वो लोग हैं, जो भारत के, अपने टीके के विरूत, अफ़ा फ़ालाते हैं, भाईयों बेनों, आपको टीका लगा के नहीं लगा, सबके सब लोग, जिनका टीका लगा हो, ज़रा हाथ उपर करके बताएए, आपको टीका लगा के नहीं लगा, हर एक को लगा कि ने लगा आपको कोई खर्चा करना पड़ा क्या आपको जेब में से एक उर्पिया निकालना पड़ा क्या भाई यो बेनो ये लोग ऐसे हैं जिनको टीका हम लगवारने के लिए लोगों के साथ जुड़ते थे उसमें भी मुसीबत होती थी ये वो लोग हैं जो हमारी सेनाओं के पराकरम पर सवाल उठाते हैं इन लोगों को क्या उत्तरप्देश के लोग वोट दे सकते हैं कि ऐसे लोगों को ऐसे लोगों को वोट दे सकते हैं साथियो भारत का सबसे तेटिका करन अभ्यान या 80 करोण से अधिक बेशवाशियों को मुप्त राशन की व्यवस्ता बुनिया ये जब सुनती है न कि 80 करोण लोगों को करीब करीब दो साल से मुप्त राशन पहुचाया जा रहा है ये आकड़ा सुनकर के ही दुनिया के लोग चौक जाते हैं उनके देशों की संख्या से भी अनेक गुना ये लोग है जिनको आज भारत उनका घर का चूला चलता रहे मेरी गरीब मा के बच्चे भूखे न रहे इसके लिए दिन रात काम कर रहा है भाई लेकिन इन गोर परिवारबादियों ने कदम कदम पर भारत का अपमान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है अपमान कर दोड़ी है